तो देखो आज हम लोग पढ़ेंगे class 12 के जो important question है उनको आज हम लोग देख लेते हैं ठीक तो इन सभी question बहुत important question है आप इन सभी question को त्यार जरूर करिएगा ठीक तो चलिए इसको देख लेते हैं कौन-कौन से question है तो देखो यहाँ पर सभी question है सभी question जितने भी important question थे सभी question को मैंने एक line से पूरा लिख दिया है और इस वीडियो में मैं आपको चलो सभी question मता देता हूँ इन सभी question को आप लोग त्यार जरूर कर लिजेगा ठीक तो देखो यहाँ पर सभी question है लिखा है कि यदि वक्र under root x plus में under root y बराबर में under root a है तो इसके किसी बिंदु पर इस पर रेखा o x और o y अच्छों को क्रमसा p और q पर अगर काटते हैं तो सिद्ध करना है कि op plus में o q बराबर में a जहाँ पर o क्या है मूल बिंदु है ठीक यह question जब भी आएगा तो आपको 8 number देके जाएगा ठीक तो बटे में x का whole power x का उंचिस्ट मान e का घात एक बटा e है ठीक तो यह most important question है इसको आप लोग solve जरू करिएगा ठीक उसके बाद अगला question यहाँ पर लिखा है कि सिद्ध कीजिए कि वक्र a x square प्लस में b y square बराबर में एक है तथा a dash x square प्लस में v dash y square बराबर एक है तो एक द most important question है just one second मैं इन कीड़ों को मिटा दे ठीक उसके बाद देखो यहाँ पर अगला question है कि सिद्ध कीजिए सिद्ध करना आपको यहाँ पर integration लगा है और यहाँ पर limit दिया गया है जीरो से पाई बाई टूठी लॉग cos x dx यह फिर यहाँ पर log sin x ठीक इसके स्थन चाहे cos x हो य answer आता है वो सेम ही आता ठीक इसी तरीके का यह सवाल भी इंपरटन है इसी तरीके का सवाल और भी है जहां पर नीचे बटे में 4 होता है तो इस तरीके के सवाल आ जाते है एक्जाम वे उसके बाद अगला कोश्चन है यहाँ पर यह भी बहुत important कोश्चन है कि परवले y square बराबर में 4a x 27 की नावी लंब जीवा से गीरे हुए छेतर का छेतरफल ग्याद कीजिए उसके बाद अगला कोश्चन है कि सिद्ध कीजिए कि व्रत के अंतरगत महत्तम छेतरफल वाला एक आयत है उसके बाद अगला कोश्चन है अगला कोश्चन यहाँ पर लिखा है कि सिद्ध कीजिए कि यहाँ पर यह देखो आपका मिल गया यह सवाल लगता है आपको दुबारा आगया ठीक तो यह सवाल अभी इसके उपर पढ़ाना उसके बाद यहाँ पर देखो है निमन समी करनो को आप वी वीट से हल किजे देखो एक बाद आपको बता दें कि इस तरीके के सवाल एक्जाम में आता है और आने के बाद वो आठ नंबर पक का यह आठ नंबर का ही आता है art number आपको देखे जाएगा और इस बात को समझ लो देखो हम ये नहीं बताते हैं कि आपको यही सवाल मिले गए exam में ठीक हम सिर्फ आपको ये बता रहे हैं कि इस type के question आपको exam में मिल सकते हैं अगर आप इस सवाल को पहले ही solve कर लोगे तो इस तरीके के सवाल कैसे solve की जाते हैं ये तो आपको पता चले आएगा अब इसके बाद चाहे वो यक्स के आगे 4 लिख दें Y के आगे 6 लिख दें Z के आगे 20 लिख दें उससे नहीं मतलब आपको तरीका पता है जैसे ये सवाल लगेगा उसी तरीके से इस प्रकार से कोई भी सवाल आजाएगा तो आप solve को ले जाएगे ठीक तो देखो कोई भी अगर आपसे ये बोलता है कि ये question ले लो बहुत important है most important है आपके board exam में यहीं आएंगे इससे आगे नहीं आएंगे बस आपको इतना ही पढ़ना है तो कोई कितना भी कहा है कि ये most important है बस इतना ही पढ़लो इससे आगे नहीं आएगा ये सब हमें जहां तक लगता है जब क्योंकि board exam में किसी को पता नहीं होता है कि कौन-कौन से question आएंगे हाँ ये है कि guess लगा सकते है कि हाँ ये question आ सकता है बट ऐसा नहीं है कि इतना ही पढ़लो इससे आगे नहीं आएगा ऐसा नहीं है ठीक क्योंकि board exam है वो कोई भी सवाल आ सकता है ठीक तो 100% किसी पर आपको यकिन नहीं करना है आपको पढ़ते रहने है जितने भी important question है आप उनको एक बार थोड़ा से पढ़ लीजेगा थोड़ा उन पर ध्यान दीजे कुछ question होते हैं जो repetition होते हैं जो exam में आया करते हैं बार बार ठीक तो उन type के जो सवाल है वो आपको पढ़ लीजे और हो सकता है कभी कभार होता है कि वही question आजाता है और कभी कभार होता है कि उस type का question आता है मतलब कि जैसे आपको होता है कि जैसे इस type के question अकसर आते हैं और जब भी आते हैं तो 8 number देखे जाते हैं तो इस तरीके के आप भी विससे जो हल किये जाते हैं इन तरह के question आप solve कर लिजेगा और इस तरीके क्यूंकि question आते हैं ठीक तो हम ऐसा नहीं बता रहे हैं कि हम जो सवाल बता रहे हैं वही आपके board exam में आ जाएंगे उस तरीके के सवाल आ सकते हैं हो सकता है कि वहाँ पर थोड़ा बहुत change करके दे या हो सकता है same to same है ठीक तो ऐसा कुछ नहीं है ऐसा हम आपको नहीं बता रहे हैं कि यही question same आएंगे हाँ इस type के question आ सकते हैं ठीक और देखो आप लोग इसमें आपको उताते हैं कि आप वह जो नियूंतम दूरी वाले होते हैं निल्स एक कि वह हैं आप लोगों को प्राइद ढौह वहुर प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए अगर आपने पढ़ा होगा तो वैसे तो आप लोगों को सवाल लगाने पर कोई भी दिक्कत नहीं होगा इंपोर्टेंट कोशन है इनको आप सवाल कर लिजेगा त्यार कर लिजेगा इसी टाइप के कोशन आएंगे एक्जाम में तो चलिए अब अगला सवाल पढ़ते हैं आई होप आप समझ गया हूंगे तो ये कोशन आपका पांच नमबर का होता है और उसके बाद अगला कोशन है यदि आती परवल है यक्सी स्क्वेर बटे में इस्क्वेर माइस में वाई स्क्वेर बटे में वी स्क्वेर बराबर अगर एक है तो इसकी इस परसी जो है एल एक्स प्लस में एम वाई बराबर में N है तो सिद्ध कीजिए कि A square L square प्लस में V square M square बराबर में N square ठीक तो ये question भी आपका 8 number होता है तो चलिए मैं आपको अगला question बता देता हूँ उसके बाद देखो अगला question है कि यदि सरल रेखा LX plus में MY बराबर में N बराबर में 0 तो दीर गवरत यक्स square बटे में A square प्लस में Y square बटे में V square बराबर एक पर अभी लंब होतो सिद्ध कीजिए कि A square बटे में L square B square बटे में M square बराबर में A square माइनस V square का whole square बटे में N square ठीक तो ये भी अच्छा सवाल है ये भी आपका 8 नंबर काता है उसके बाद ये इसमें जो 52 पत्ते वाले सवाल होते हैं ये भी आते हैं मतलब 12 बार एक जाम में आते रहते हैं ये लिखा है कि 52 पत्तों की एक गड़ी में से यादरच्छा बिना प्रतिस्थापित किये गए दो पत्ते निकाले जाते हैं मतलब निकाले गए, दोनों पत्तों के काले रंग होने की प्रैक्टा होता है, ठीक, उसके बाद यहाँ पर आपका अगला कोश्चन है, लिका है कि सिद्ध कीजे कि लिमिट दिया गया है, 0 से πाई बाई 2, अंडरूट कॉस एक्स, डे एक्स और वटे में, कॉस एक्स प्लस मे साइन एक्स बराबर में एक बटा चार होते हैं, ठीक, कई सवाल ऐसे होते हैं, यनि कि इसी निश्य समकलन में, जिनमें ऐसे होते हैं कि जिनमें पाई बटा चार ही आइंसर आता है, बहुत से सवाल हैं, जिनमें पाई बटा चार ही आइंसर आता है, ठीक, और यहाँ पर द ठीक तो यह question आपका 5 number का आता है यह question भी बार-बार आता है ठीक और उसके बाद सिद्ध करना है आपका यह question भी important बहुत ज़ता है important question है यहाँ लिका है यहाँ लिका है integration 0 से πाई बाई 4 log sin 2x dx बराबर माइनस πाई बाई 4 log 2 ठीक देखो चाहे यह question आए या इसके पहले भी अभी मैंने बताया था ना minus pi by 2 log 2 ऐसे करके जो इसके उपर था ना तो जब आप इस question को solve कर ले जाएंगे तो वो जो इसके पहले question आपने इसी type के देखा था वो question भी आप लगा ले जाएंगे तो इसको जब आप solve करेंगे तो जैसे यह लगेगा वैसे वो question भी आपका लगेगा उसके बाद देखो यहाँ पर आपका अगला question क्या है तो देखो यहाँ पर अगला question है कि सिद्ध कीजिए कि integration 0 से pi और x tan x वटे में ऐसे कि x cos x dx बराबर में यह पाई स्क्वेर बटे में 4 उसके बाद अगला question है यह दि तिरिभूज a b c के सीर्षों के जो इस्तिति सदिस हैं वेक्टर a वेक्टर v और वेक्टर c हो तो सिद्ध करना आपको कि छेतर यानि जो तिरिभूज है उसका छेतर फल जो है एक बटे 2 mod of vector a cross vector v plus में vector v cross vector c plus में vector c cross vector a यह होता है तो यह इसको आपको सिद्ध करना है उसके बाद अगला question है कि सिद्ध कीजे कि दिये गए संपूर प्रेस्ट और महत्तम आयतन वाले लंब व्रत्ती का अर्ध सीर्स कोड जो है और sine inverse एक बटा 3 है यह भी काफी important question है उसके बाद देखो यहाँ पर अगला question लिखा है sine y बराबर में x sine a plus में y हो तो dy बटे में dx बराबर में sine square a plus में y बटे में sine a ठीक उसके बाद अगला question है यदि वक्र ax square plus में vy square बराबर में 1 a1 x square plus में b1 y square बराबर में एक दूसरे को some point पर काड़ते हैं तो सिद्ध करने आपको इतने बराबर ठीक उसके बाद अगला question है कि आपका मतलब की या प्रैक्टर को सवाल है यहाँ लिका एक class में 5 लाल गेंदे हैं 5 काली गेंदे हैं या दरच्छा एक गेंद निकाली जाती है इसका रंग नोट करने के बाद पुना अगला question हुआ है लिंक आपको description box में मिल जाएगा या फिर सितिया जाना चाइनल पर देख लिए ठीक उसके बाद को यहां पर अगला कोश्चन लिखा हुआ है कि एक थैला में तीन लाल गेंदे हैं चार काली गेंदे हैं तो एक गेंद को थैले 1 से थैले 2 में इस्तनाधित कर दिया जाता है यानि जो पहला थैला है इसमें से गेंद निकाल कर दूसरे थैले में रख दिया ठीक थिक स्तनाधित करने के मतलब रख धी जाता है तब एक ढेंद थैले 2 से निकाली जाती है तो केते निकाली गई जो दिम की रंग लाल रंग की है तो इस धनान्तृत की X का पावर, X का पावर 2बटा 3, प्लस में Y का पावर 2बटा 3, बराबर में A का अगात, 2बटा 3 का अभिलम, यग सच से, 5 कोड बनाए, तो सिध्य कीजिए की, अभिलम का जो समीकरण होता है, वो इतना होता है, ठीक, यह आपको जयनी सिध्य करना है, आठ नमबर का कोश्चन है ठीक वैसे जितने भी मैने कोश्चन आपको बता है यह सभी पांच नमबर के या आठ नमबर के कोश्चन है बस एक ही दो कोश्चन ऐसे हैं जो एक दो नमबर के कोश्चन है बाकि आपके जितने भी मैने सवाल मतलब जितने भी important आपको सवाल बता रहे है यह सभी सवाल में सभी 8 number के हैं या भी 5 number के हैं सभी सवाल यहाँ लिका है यह दि cos inverse x plus में cos inverse y बरावर में 5y2 तो सिद्धि कीजे कि cos inverse x बरावर में sin inverse y होता है ठीक उसके बाद देखो यहाँ पर अगला question है बरावर में 1 plus में under root 10 x बरावर में pi by 4 ठीक तो यह भी pi by 4 होता है तो बहुत important question है यह उसके बाद सिद्धि करना है आपको यह सवाल जीरो यानि इंटिक्रेशन 0 से pi x dx बरावर में a square cos x square plus में v square sin x square बरावर में pi square बरावर में सिद्धि करना आपको d y dx बरावर में log x plus में 1 plus में log x का whole square ठीक important question है और बहुत अच्छा सवाल है इसको आप बहुत अच्छे solve कर सकते हैं ठीक बहुत सवाल है और यहाँ पलिका है कि यदि y बरावर में 10 x का घात 10 x इसी तरह के से आपके यानि आपको सिद्धि करना है dy y dx बरावर में 2 y square cause x 2 x बटे में 1 minus y log 10 x ठीक तो यह आपको यानि सिद्धि करना है उसके बाद यहाँ पलिका है दिखाईए कि परवलियों y square बरावर में 4 x सथा y square बरावर 4 ay के बीच का जो छेत्रपल है वो 16 बटे में 3 a square है इतना होगा ठीक यह भी 5 नमबर सवाल है यह आप लिकाए यह y बरावर में sine inverse x बटे में 1 minus x square हो तो सिद्धि करना है आपको 1 minus x square y y dx बरावर में x y plus में 1 ठीक तो यह भी अच्छा सवाल है उसके बाद लिकाए सिद्धि कीजिए कि cos inverse 3 बटे में 5 plus में cos inverse 12 बटे में 13 बरावर में sine inverse 63 बटे में 65 होता है ठीक तो बहुत अच्छा question है यह भी तो देखो यह जितने भी question है आपके सभी most important question थे और इन question को तयार कर लिजेगा इसी type की question आते है तो ऐसा नहीं कि same to same आ जाये ऐसा भी हमने क्या रहा है ठीक आ आ सकते हैं इसी type की आ सकते हैं याavः same to same प्या सकते हैं ठीक तो इन सभी जळादá question नहीं है इन सभी question को आप त्यार कर लिजे जेव बाकी जो question ए छोटे मोटे जो question आए तो आएंगे क्योंकि वो आएंगे और उनको आप लगा ले जाएंगे तो इसका जो पीडियाफ होगा वो आपको telegram में मिल यहेगा तो आप तो आपको ले जाता है तो आप इन लोगों को इन को सॉल कर लिएगा जो कोशन आया बताना आप नीचे कंड़ बाक्स में आपको वो कोशन करा दूंगा तो अगर आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक निके तो वीडियो को लाइक कर दें और जागर चैनल को सब्सक्राइ ने की आयद चैनल को सब्सक्राइब पर लें देखो किसी पर आप आखी मोंद कर विश्वास मत करना ठीक जितने भी आप से आपको हो सके उतना ज्यादर रिवीजन करिएगा ठीक और आप लोग वैसे रिवीजन इस अब बुक से ना करें अब आप लोग अन्सॉल्व करें प्रिवियस एर पेपर जो होते हैं उन सबको सॉल्व करें जो मौडल पेपर आपको मिलें अखवार में मौडल पेपर निकाल देते हैं तो उसमें से आप उन सवालों को मतलब सॉल्व करें ठीक आप लोग वैसे बुक से ना सॉल्व करें अब सिधा सिधा रिवीजन करने क के लिए अच्छा तरीका है कि आप लोग सिधा अन्सॉल्व सॉल्व करें उसमें से जब ना आए तब आप लोग जो कोशन ना है उस लोग पोच भी सकते हैं आप लोग ठीक नीचे कंड़ाउक्स होता दिना वैसे तो दो तीन दिन आपके पेपर के बचे हैं तो आप लोग यानि अन्सॉल्व से कोशन तयार करिएगा और उसके बाद चलते हैं मिलेंगे अग्लिवेडर में सो थैंक्स प्रॉचिंग एंड़ सी अगेन इन नेक्स टूडियो